हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बेक टू ब्लॉग्स टू मैग थिंग, आज टेलेंट एक्जिशन में हम आपके लिए लाए हैं रिंकी जी अगरवाल का टेलेंट, जो की है क्रियेटिव राइटिंग, आईए मिलकर सुनते हैं उनके द्वारा लिखी एक पोयम, सभी को मेरा नमशकार, मैं रिंकी अगरिवाल हर्दा मद्यप्रदेश से, आज मैं आपके सामने एक कवीता सुनाने जा रही हूँ, ये कवीता मैंने खुद लिखी है अपनी बेटी एनी के लिए, मेरी बेटी का जर्म करवा चोत की शाम को हुआए, जब करवा चोत की साम सार ने चांद का इंतिजार कर रही थी, तब चांद मेरी गोद में आकर समा गया, तो मैंने इसलिए उसके लिए कुछ पंक्तिया लिख लिए, शरद रितु की मौर पंकी शाम और करवा चोत की रात, सुहागिनों के तेहवार में एनी की मिली सोगात, चांद जैसा सुन्दर च की संसकारी बाला हमारी ननी बुलबुल, गदगद हुए हम पाकर इसको, इसके लिए ही है सब तयारी, हर पल जीतती रही है ये, अब जीतने के हमारी है बारी, हर प्रत्योगिता में अबल रही हमारी बिटिया रानी, गदगद है हम मागता पिता, जिनके घर जन्मी ये बहुत special है और मेरा यह कहना है कि मेरी बेटी नहीं सारी बेटियां अपने माता पिता के लिए और सभी के लिए बहुत special होती हैं पर पता नहीं कि उसके बाद भी आज भी बेटी हत्या बंद नहीं हो रही है तो मैं यही कहना चाहूँगी कि बाहर सुरक्षित नहीं घर में तो गर्म में भी सुरक्षित नहीं रही बेटियां जबके हम सब जानते हैं कि बेटों को भी जर्म देती हैं यह बेटियां बेटी नहीं होगी तो बहु कहां से लाओगे और अकेले बेटे से तुम कैसे वंश बढ़ाओगे और अंतिम दो पद्लियों के माध्यम से मैं बिटिया ही दीजो अगले जनम महीं बिटिया ही दीजो धन्यवाद तो फ्रेंड्स आपको यह टेलेंट कैसा लगा हमें कमेंट में लिख कर बताईए और पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें और चेनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू